आपके अपने चैनल दप्रेग्मेटिक क्लासिस में आपका स्वागत है बिहार सिख्षक भर्ती 2020 सिख्षा भी भागने जारी की सूचना 20 अप्रेल से काडियाले खुलेगा से एइसटी अप्भरती में खुसी की लहर 26 फरवरी का एंसर की क्या सबसे पहले जारी होगा यही होगा सबसे बरिखुस खबरी तो जाने के लिए विडियो को अन्तग देखें अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हैं विडियो को लाइक करें अपन सामानी प्रशासन विभाग बिहार सरकार के द्वारे ये नूटिस भारत सरकार की अधितन मारग दर्सित का दिनांग 15-4-2020 की कंडिका 19-2-24-2020 के प्रभाव से काड़ियाले खोलने हेतु प्रावधान किये गए हैं तो इसमें क्या-क्या बात है पहला सामानी प्रशासन विभाग के सभी प्रशाखा एवं कोशांग दिनांग 24-2020 के प्रभाव से खुले रहेंगे दुसरा वर्ग को एवं खो के सरकारी सेवक नियमित तोर पर प्रतिदिन काड़ियाले आएंगे वर्ग गो अन्य न्यून वर्ग तथा समिदा कर्मी के 33% करमचारी प्रतिदिन काड़ियाले आएंगे धर्ड पॉइंट प्रसाखाओं कोशांगों के पदस्थापित सहायकों आसू लिपिक संबर्ग के कर्मीयों डाटा इंट्री आपरेटरूं समिदा नियूजित कर्मीयों काड़्याले परिचारी के सम्बंद में शम्मंधित प्रसाखा पदादिकारी प्रभारी पदादिकारी द्वारा आंतरिक फवस्था के तहत रोष्टर का निर्धारन किया जाएगा चौथा पॉइंट उच वर्गिय लिपिक एवं निम्न वर्गिय लिपिक के सम्मंद में पुरु में निर्गत कार्याले आदेश दिनांग 16-3-2020 एवं 96 दिनांग 18-3-2020 द्वारा निर्धारित रोष्टर 24-2020 से दिनांग 3-5-2020 तक प्रभावी रहेगा पाँचमा पॉइंट सभी पदादिकारी सरकारी सेवकों को कोविड-19 के प्रवंदन सम्मंदी राष्टिय मारदर्सिका तता कार्यालयों में सोसल डिस्टेंसिंग के लिए निर्धारित S.O.P. का पालन करेंगे चलिए प्रमुक रूप से सिक्षा विभाग के द्वारा जो सूचना जारी किया गया है उसे देखते हैं पहला पॉइंट सिक्षा विभाग एवं इससे सम्मंदित सभी निदे साले एवं अधिनस्त कार्याले 24-2020 के प्रभाव से खुले रहेंगे वर्ग कौ एवं खौ जिनमें की प्रते दिन नियमित रूप से कार्याले आएंगे ये सरकारी करमचारी और सेवक वर्ग गौ का न्यून वर्ग का 33% करमचारी ही आएगा तीसरा पॉइंट मुख्य स्तर पर मुख्याले में करमियों की जो संख्या है उसके अनुसार समंदित सखा के प्रभारी और मुख्य पदाधिकारी अवस्याएंगे चौथा पॉइंट कुल करमियों को तीन सम्हों में विभक्त किया गया है सम्हों एक के करमचारी 20, 21, 22 और 23 को आएंगे सम्हों दो में 24, 25, 27, 28 अपरेल को और सम्हों तीन में 29, 30, अपरेल और 1, 2, 3 मही तक और पाच्वा पॉइंट सिक्षा विभाग के अधिनास्त कार्यालायों के संबंध में सम्रूप आदेश संबंधित निदेशाले एवं कार्याले प्रधान द्वारा किया जाएगा सभी कार्याले प्रधानी या सरकारी सेवकों को कोविड-19 के प्रवंधन संबंधि राश्टी मर्गतर सिका तथा कार्याले में सोसल डिस्टेंसिंग के लिए निरधारित SOP का पालन करना होगा कार्याले वरी पतादिकारी निर्देशक कार्याले प्रधान अपने अस्तर से सभी कर्मियों की गहराई से जाच करेंगे और उसे सुनिशित करेंगे वो इस अबदी में ठीक है की नहीं इसे समंदित भारत सरकार की मार्क दर्सिका गवर्नमेंट ओफ इंडिया मेचे दिनांग 15-4-2020 के साथ मिला कर सभी कर्मी अवलोकन कर लेंगे ये आरके महाजन के द्वारा अपर मुखिस चिव सिक्षा विपाक के द्वारा जारी किया गया है पत्तर तो कारियाले खुल जाने के बाद कुछ समय बाद आसा करते हैं कि तीन माई तक 26 परवरी का सरप्रतम एंसर की जारी किया जाएगा और पुर्ण रुख से लॉकडाउन खत्म होने के बाद जल्द ही रिजल्ट भी पारित कर दिया जाना चाहिए तो आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें अपने सभी दोस्तों को वीडियो सेयर करें और सिक्षा विभाग अब जल्द ही कारेगरत होगी और एस्टेट की बाहली को पूर्ण लूप से पूरा कर दिया जाएगा लॉकडाउन के बाद अगर आप अब एस्टेट अभी अरती हैं तो आप हमें अपना स्कोर विट यूर डिस्टिक कोमेंट करें और अपने वीचार कोमेंट करें